दिनेश में आइस बार भोजपूरी का सांसत कौन बनेगा भोजपूरी इंडस्टी से पाउन सिंग आ रहे हैं अगला नमबर तो पाउन सिंग काई आज जो है बिहार की धर्ती पे एतिहासिक शो होने जा रहा है और मुझे लगता है कि आने वाले दिन में ये हमारे भोजपूरी सिनेमा के लिए और संगीत के लिए दोनों के लिए बहुत बड़ा काम होगा है शरी पहला आवाट तो जारा है जिसमें सारे कलाकार सारे स्टार एक साथ होंगे क्या करना चाहेंगे यही तो सबसे अच्छा समय होता है हम लोगों के लिए, क्योंकि जो हमारा परिवार है, वो यही भोजपुरी परिवार है, और हम लोग अपने अपने काम में ब्यस्त रहते हैं, अलग-अलग जगहों पे रहते हैं, लेकिन जब ऐसा कोई शो होता है, ऐसा कोई अवार्ड होत परिवार के लोग होंगे, विल्कुल पाटिसिपेट करते हैं और देखिए, हमारा जो बिहार है, वो पूरे दुनिया में, आप चाहे देख लीजिए हमारे भिखारी ठाकुर जी को देख लीजिए, चाहे महंदर विशर जी को देख लीजिए, शार्दा सिना जी को देख हमारे भरत शर्मा जी को देख लीजिए, पनोश्तिवारी जी को देख लीजिए, हमारे पवन सिंग जी को देख लीजिए, केसारी लाल यादो जी को देख लीजिए, अभी अंकुस राजा आगे, तो बिहार की धरती ने तो संगीत के छेतर में एक से एक धुरंदर दिया ह तो इस मिटी का तो कमाल है, पुरी दुनिया इसको मानती है सर सांसत बनने के बाद से जिम्यदारियां कापी बढ़ी है और आप उसको अपने कंदे पर उठा के चल भी रहे लेकिन सर अभी भी अगर भोजपुरी फिल्मों की बात जब जब आती है तो मल्टी प्लेक्स अभी भी चूता है सर तो क्या आने वाले समय में लग रहे है सर कि इन चोजों में बदला होगा और भोजपुरी को जग मिलेगी निश्ची तुरूप से और आप देखिए कि आज जो है छोटे-छोटे शेरों में भी मल्टी प्लेक्स बनने लगे पहले तो था ही नहीं और अब धीरे-धीरे बन रहे हैं तो निश्ची तुरूप से जब हर शहर में ये मल्टी प्लेक्स बन जाएगा तो वहां बोजपुरी फिल्में भी लगेंगे निश्ची तुरूप से लगेंगे क्योंकि बोजपुरी में बहुत अच्छी फिल्में बन रही है इतना विशय प्रधान फिल्में बन रही है क उसे देखके हमारा भुजपुरी समाज भी यह कह रहा है कि इसी तरह कि इसी इसी फिल्मी बननी चाहिए थी और सभी लोग अच्छी फिल्म बना रहे हैं तो यह अच्छी फिल्मों की ही देन है कि उसकी डिमांड पूरे दुनिया में बढ़ रही है तो निश्ची तरोब से आने वाले समय में मुल्टिप्लेक्स में भी अपनी बहुजपुरी सिनिमा को सब्सक्राइब मुझे लगता है कि जो भी व्यक्ति इस देश के लिए सोचता है देश के भले के लिए सोचता है उन निश्चीत रूप से हमारे प्रदानमंतरी जी के साथ होगा और जब जिसक प्रदानमंतरी जी के साथ हाना तै किया और निश्चीत रूप से ये हमारे बिहार के लिए भी बहुत अच्छा होगा आपको देखकर लोगों ने फिल्मों को बहुत पर अप्रिशेट किया है चीज़े काफी बदली है मैं आने वाले जो न्यू कमर्स रड़किया है उनके लिए क्या मैसे से रहे किस तरह से इंडस्ट्री में कदम रखे काम करे और भोजपुरी को आगे बढ़ा है आइ थिंक मैं हमेशा ये बात बोलती है और आज फिर बुखोंगी कि लड़किया जब अपने घर से निकले इस इंडस्ट्री में काम करने के लिए तो पहले ही परिपक्व होके निकले है अपने acting skills अपने performance skills पर काम करके इंडस्ट्री में आए और कोई भी कारे करने से पहल अपने माता-पिता का अशिरवाद उनकी permission लेकर ही वो काम करना चाहिए and I think it's a vast industry हमारे इंडस्ट्री में आए दिन बहुत सारी फिल्में बन रही है अच्छाचे concepts पी फिल्में बन रही है तो अभी platform बहुत बढ़ा बच चुका है हर artist से लड़कियों की नहीं लड़कों क अपना नाम बनाए मैं मैं जब महिला परधान फिल्में भोचपुरी में बनी है उसको अच्छे घर के लोग भी ठीटर जाकर देखे हैं तो मैं क्या इस तरह की फिल्में इस तरह के content पे काम करना और आप लोग जब जब आते हैं तो क्या सोचते हैं कि किस तरह से हम हमारी स्क्रिप्ट को हमारी उस फिल्म के लिए सबसे इंपोर्टेंट चीज हमारी स्क्रिप्ट होती है बाकी सारी चीज़ बार में होती है तो अब जब भी content-based cinema बनेगा लोगों को पसंद आएगा है हर बार ऐसा हुआ है कि जब भी हमने अच्छे content पर फिल्म बनाई है लोगों को पसंद आई है तो वही हमारा सबसे बेसिक रीजन होता है फिल्म मैं में मुझी तो ओट सुगर कर क्या काना से रहा है जी जी बिल्कुल अभी अभी जैसे आपने कहा कि दोगी फिमेल और एंटर फिल्मों की बार तो मैंने अभी मंदफ फिल्मिक की है जो बहुत की जब इसे पहले एक विद्या फिल्म की फिर नई हर फिल्म की ऐसी कही साही फिल्में लाइन आप है जो लोगों को पसंद आ रही है तो बिल्कुल आपका सवाल एक Дem सही है जब बी कंटेंट को धि हन मी रखके फिल्में बनाए जाती है तो लोग पसंद करते हैँ मोढ़ पर बनेगा भोजपूरी से पाउन सिंग आ रहे हैं अगला नमबर तो पाउन सिंग आईगी चल्व पाउन सिंगी कोप की भी आप सब्सक्राइब मुझे लगता है जो हमारा भोजपूरी समाज है आप सब जाने को है कि हमारा भोजपूरी समाज जो है वो इतना देश के प्रती लगाव रखता है आपको बता है हमारे विहार की दरती से ही करते हैं तो देश के लिए अच्छा कर रहा है जब यह आएंगे तो उनके साथ ही आए